हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ बेसन वाली हरी मिर्च, मोटी वाली मिर्च की सब्ज़ी। यह खाने में बहुत टेस्टी लगती है और यह काफ़ी दिन तक चल जाती है, ख़राब नहीं होती पंद्रह से बीस दिन। और इसको आप सफ़र में भी ले जा सकते हैं, रोटी, पूड़ी, पराठा, दाल, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगती है। तो चलिए हम इसको बनाते हैं। इसके लिए हमने तीन बड़े साइज़ की हरी मिर्च ले ली मोटी वाली और उसको हम लंबा लंबा काट लेंगे। इस तरह से लंबे और पतले पीस में हम काट लेंगे और यह बेसन डाल के बनाएँगे और भरमा की तरह ही लगेगी, ना भरने की झंझट ना कुछ, जल्दी बन जाती है। पाँच से दस मिनट में यह सब्ज़ी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक रोटी की जगह दो रोटियाँ खाएँगे इसके साथ। तो देखिए सारी मिर्च कट गई है। तो चलिए हम इसको बनाते हैं। अब एक फ्राई पैन ले लिया है। फ्राई पैन में हमने सरसों का तेल डाल दिया है। सरसों के तेल में बनाइए, सरसों के तेल में बहुत अच्छी लगती है। तो तेल गरम हो गया है तो हमने इसमें सरसों के दाने, राई डाल दी है। राई थोड़ा चटक गई है तो इसमें जीरा डाल देंगे थोड़े से और जीरा हल्के चटक जाएँगे तो हम इसमें सौंफ डाल देंगे। और सौंफ ज़रूर डालिए, सौंफ से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो सब डाल के चटक गए हैं तो इसमें हमने थोड़ी सी हींग डाल दी है और फिर हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और हल्का इसको भूनेंगे, पकाएँगे कि इसमें पानी ना रहे, अच्छे से थोड़ा भुन जाए। और मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाना है, थोड़ा कड़क ही रखना है, नहीं तो वह चुई सी हो जाएगी। तो ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्की भुन गई है तो हम इसमें थोड़े मसाले डाल देंगे। आधी चम्मच से कम हल्दी डाल दी है और एक चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दिया है और आधी चम्मच से कम गरम मसाला डाल दिया है और इसमें आधी चम्मच के करीब सौंफ का पाउडर डाल देंगे। सौंफ का पाउडर ज़रूर डालें और आधी चम्मच ही भुना जीरा का पाउडर डाल दिया, आधी चम्मच से कम। यह मैंने छोटी सी चम्मच से डाला है, मसालदान में छोटी सी चम्मच है उसी से डाला है। अगर आप बड़ी चम्मच से डालें तो वन फोर्थ और हाफ़ चम्मच ही डालें और धनिया बस एक चम्मच डालें। सभी को डाल के अच्छे से मिला दिया है, हल्का भून दिया है। अब हम इसमें एक चम्मच बेसन डालेंगे और बेसन डाल के भी इसको भूनेंगे और नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। बेसन डाल के बेसन को अच्छे से भूनेंगे कि यह कच्चा ना रहे और स्लो गैस में ही भूनेंगे, ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे। और मिर्च को भी स्लो गैस में और मीडियम टू स्लो गैस में ही पकाना है, हाई में नहीं पकाना है। तो देखिए इस तरह से हम बेसन भून लेंगे। बेसन डालने से तेल थोड़ा कम लगने लगा है तो हम थोड़ा सा इसमें तेल और डाल देंगे। आप पहले ही तेल थोड़ा ज़्यादा डाल लीजिए। तो तेल डाल के अच्छे से मिला दिया है और अब हम बेसन को थोड़ा और भूनेंगे और तेल कच्चा नहीं लगेगा, हमने हल्का गरम कर लिया है।
और इस तरह से बेसन को भूनेंगे कि वह कच्चा ना लगे। देखिए यह बेसन भुन गया है तो अब हम इसमें यह डाल देंगे अमचूर पाउडर। थोड़ी सी डाली है हमने, छोटी सी चम्मच है मेरी, उसी से डेढ़ चम्मच के करीब हमने डाल दिया है। और अमचूर डाल के भी अच्छे से मिला देंगे, मिक्स कर देंगे उसमें और थोड़ा और इसको भूनते जाएँगे। अब इसमें हम थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च डाल देंगे हल्का सा कलर के लिए। और आपको अगर तीखी वाली डालना है तो तीखी वाली भी डाल सकते हैं। यह हरी मिर्च तीखी नहीं होती है, पर मेरे यहाँ तीखा कम खपता है तो मैंने लाल पिसी मिर्च तीखी वाली नहीं डाली है, आप डाल सकते हैं। तो मिर्च डाल के भी अच्छे से मिला देंगे और हल्का भून देंगे। और देखिए कितनी अच्छी मिर्च देख रही है, एकदम भरमा की तरह खाने में लगती है, बहुत टेस्टी लगती है और बिना भरे मिर्च भरमा का टेस्ट आता है। आप लोग ज़रूर इस तरह से मिर्च बनाइए। और आप सफ़र में जा रहे हैं तो सफ़र में यह पूड़ी पराठा के साथ आप ज़रूर ले जाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। और आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो अपने फ्रेंड और रिलेटिव्स के साथ शेयर करिए और आप भी ज़रूर बनाइए। और देखिए यहाँ मिर्च भुन गई है, हमने गैस को बंद कर दिया है हल्का और इसको चला देंगे। आप लोग ज़रूर बनाइए। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप मेरी चैनल में फ़र्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए, इससे आपको नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे और सबसे पहले आपके पास ही नोटिफिकेशन आएगा। और देखिए आप कितनी अच्छी सब्ज़ी बनी है, बहुत ही टेस्टी लगती है और भरमा की तरह ही लगती है, जल्दी बन जाती है, पाँच मिनट में ही यह बन जाती है। तो देखिए हमने इसको पराठा के साथ सर्व किया है और मेरे बेटे को यह सब्ज़ी बहुत पसंद आई है, उसने भी बहुत अच्छे से खाई है। और यह सब्ज़ी ख़राब भी नहीं होती है, आप पंद्रह बीस दिन तक रख सकते हैं। और मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you.